लास्ट लेक्चर मां आपणे विक्रूती नो अभ्यास करियो हतो अवे आजे आपणे वनसावडी प्रुथक करण अने एनी भात तेमच तेमा वप्राता कितलाक चिन्होनो अभ्यास करवाना छे के जेने आधारे आपणे एने चित्रात्मक रिते रजुआत करी सक्किये चिन्हो द्वारा चित्रात्मक रजुआत जेने आपणे वनसावडी प्रुथक करण कईये छे मेंडले पोताना जे कारियों ना जे संसोधनों इटले के रिसर्च पची मनुस्यमा जे वार्सागत लक्सणों नी जे भाद छे जे पैटन छे एनी प्रुथक करणनों अभ्यास करवानों सरू करियो महत्वनी इवार्स छे के मेंडले जे प्रयोक करियो ए वटाना ना छोड औने अन्य सजीवों मा करवामा आवियो तो एना जे तुलनात्मक संकरन नो प्रयोग ए मनुस्यमा संभव न थी माटे एक ज्विकल पर है के आवी विशिष्ट लक्सनी आनुअनसिक्ता संदर्बे एना वन्स नो इतिहास नो अभ्यास करवामा आवे कारण के जे मेंडलना जे संकरन नो प्रयोग छे बराबर ते मनुस्यमा सक्क्य नथी बराबर एना घंडा बदा कारणों छे जी विरिते वटाना ना छोड़नी पसंगी ना कारणों छे ते विरिते मनुस्यमा न थई सके एना माटे ना पन कारणों होय सके तो एनी अंदर जी मनुस्य अनी अंदर जी आनुवन सिक्तानो अभ्यास छे तो एना माटे एनो इतिहास नो अभ्यास करवा माटे एने एक 400 रुपे रजु करवा माँ आवे छे मानव कुटुम नी अनेक पेडियो सुधी कोई एक लक्सन नी नोंध राखवानी जे बाबत चे एने आपणे वनसावडी प्रुथक करण कहिए छे पैडिग्री एनालिसिस कहिए छे वनसावडी प्रुथक करण मा एक की साथे वनस व्रुक्ष इटले के फैमेली ट्री तैयार करवामा आवे छे अने ते लक्सन ने आधारे पेडि दर पेडि एनू विशलेशन करवामा आवे छे बराबर इना माटे कितलाक लक्सनों अत्वातों कितलाक चिन हो वप्राई इना विशले आपड़ा अभ्यास करिये चौरस जी निशानी छे ए नर माटे वप्राई छे बराबर गोड जी निशानी छे ए मादा माटे वप्राई छे जहरह आर इतनी निशानी छे ते लिंग नो उलेक नथी सादो चौरस छे असर ग्रस्त नथी सादो गोड छे असर ग्रस्त मादा नथी बराबर आ असर ग्रस्त नथी जहरे घाटू आपेलू छे के चौरस आको फिलप छे गोड फिलप छे तो एवी व्यक्ति ने आपड़े असर ग्रस्त व्यक्ति कहिए छे बराबर अहीं एक वस्तु दियान राखवानी छे कहीं जुओ के प्लस इतले नर अने गोड इतले मादा चौरस नर अने मादा बनने वच्चे जे आड़ी लीटी छे एनों मतलब बनने वच्चे एक लगन सबंद एतले के मेथून नी क्रिया ए दर्सा मावे छे बराबर अने डबल लीटी बनाव मावे तो ए सबंदियों साथे एतले के समरक्त मेथून ए तरीके निसानी करवा मावे छे बराबर अवे जो आ नर छे, आ मादा छे, बनने वच्छे आडे लीटी छे, एटले एनो मतलब बनने वच्छे मेतुन छे, अने उभी लीटी छे, एनो मतलब के एना संतानों। अमादा छे एक नर छे बराबर ओके अवे जे बे असर ग्रस्त न थी साधा छे अने बन्नेर वच्चे लगना थाई अने एमनू जो संतान असर ग्रस्त थाई एनो मतलब आ बन्ने माथी कोई पण एक वाहक छे परन्तु लक्सणों धरावतों न थी इतले के एनी आगली पेड पर्म पर्म-पेड़ी मा उतारी सके छे खे पूते लक्सणों धरावतों न थी याराण के बन्ने सामान्य वाड़ बतावे कि आपणे ओडखिये छे, चालो, अगर, मानव जनिन विध्यानी वाद करिये, तो मानव जनिन विध्यामा वनसावडी एक महत्व पून उपकरण छे, जेनो विशेस लक्षण, और सामन्यता, रोगनी तपास करवा माटे उप्योग करवा मावे छे, बराबर तेमना माटे कि आपणे उपकर जोया छे, बराबर कोईपण सजीवनू प्रत्यक लक्षण, रंग सुत्रम वार आवेला डियेने पर एक अथ्वा बिजा जनिन द्वारा नियंत्रित होई छे, डियेने पर कालेज आपणे जोयू, के नियो डियेने पर नुकलोटाइट नो क्रम आवेलो हो इटलु बेगू मडीने नुकलोटाइट बने छा, नुकलोटाइट बेगू मडीने डियेने आरयने नी रचना थाई छे, बराबर तो आजे डियेने छे, ए आनुवनसिक माहिति यू नू वाहक छे, ते कोईपण परिवर्तन वा गर एक पेडी माथी बीजा पेडी मा पण क्या रेक आ डियेने मा परिवर्तन थाई छे, के केटलीक वकत रुपा अंतरान थाई छे, तो एवा रुपा अंतरान ने आपने विक्रूती कईये छे, जेनो सबंद रंग सुत्र के जनिनना परिवर्तन पर होई, तो एने विक्रूती कईये छे, तो आवी जे विक्रूत इने रंग्सुत्रिय विक्रूति अत्वा तो जनिनीय विक्रूती कईहेगे चैंए अवो प्रहं काले अपणे जे लेक्चरनी अंदर भावतिक विक्रूती और रासायनिक विक्रूती अभ्यासकरी चुकेला छे, के जे भवतिक परिबडोने कारणे विक्रूती आवे छे, डाखला तरेके पर्माणुबम, अनि केतला केमिकल्स पण विक्रूती प्रेरे छे, तो एवी विक्रूती ने आपणे भवतिक विक्रूती अथ्वा रासायनिक विक्रूती कहिये छे, पण दिये ने परिवर्तनने कारणे रंग सुत्रनी अंदर जे फेरफार थाई छे एने ए जे फेरफार एने आगर नी पेडी मा उत्रे छे तो एने आपणे विक्रूती कहिए छे अने आवी विक्रूती ने आपणे जनी निय विक्रूती कहिए छे સેરાબર, ચાલો, વિદ્યારીરીતીરો અહીં કેટલીક વણ્સાવડી આપેલી છે , અને એ વણ્સાવડી માં કેટલીક हक् poorest एक रगशुत्रणों कद अने रगशुत्रणी संक्या एनी अंदर जे फेर फार थाई तेने रगंग्शुत्रण अनिमित्त के यह चें डाखला तरीक से निए अन्दर 23 जोड़ रगंग्सुत्र छें बराबर एफिंगि टो टली 48ente चेंबर देउ 48 होई तो आवी रंगसुत्र नी संख्यामा अथ्वा तो रंगसुत्र ना कदमा थतो फेरफार की जे विक्रूती पेरे छे एने अपड़े रंगसुत्रिय विक्रूती कहिए छे बराबन चालो मेंडलनी जे अनियमित्ता ए छे के कोई जनीन ना रुपा अंतरण मा अथ्वा विक्रूती थाई तो आ विक्कार एज क्रिय विधी द्वारा संतती मा पण उत्रे छे एटले के जनीन मा जो एक वखत विक्रूतीनु निर्मान थायू तो ए विक्रूती त्यार पच्छी एनी संतती एटले के एनी पेडी मा उत्रे छे बराबन जेनों अभ्यास आपणे आनुवनसिक्ताना सिध्धान तोमा करवामा आवेला छे आ प्रकाननी मेंडेलियन अन्यमित्ता आनुवनसिक उदाहने कोई कुटुम्मा वनसावडी प्रूत्थक करन द्वारा सो विद्यार्ति मित्रो आहीं 2 वनसावडी आपेली छे एक तो ए आ पेली छे अने विजु બिजु छे बराबर आ पुरुस छे पुरुस छे इस सादो छे बन्ने वच्चे आड़ी लीटी छे एनो मतलब बन्ने वच्चे लग्न सबंद छे तेके मेथो निक्रिया आने एनी उभी लीटी एनो मतलब एमनीव संतान थाई छे अवे इमना संतान मा एक छोकरी के जे सादी छे छोकरो के जे असर ग्रस्त छे एक छोकरो असर ग्रस्त नती एक छोकरी सादी छे एक छोकरी असर ग्रस्त छे अने एक छोकरो सादो छे अवे जो साधो पूरूस अने साधी स्त्री बन्ने वच्चे लगन थाई तो इमना जे बद्धा संतानों चे इस साधा था से बराबर परंतु असरग्रस्त स्त्री छे अने साधा पुरुस साथे लगन थाई तो एनी जे संतती छे एमा एक साधो पुरुस एक साधो पुरुस अने एक असरग्रस्त स्त्री छे तो आवुजे छे एमा ए एनो आपणे अईये थी अभ्यास करे तो असर ग्रस्त स्त्री थवानु कारण एनी आगली पेडी मा असर ग्रस्त स्त्री छे औने एनी आगली पेडी मा असर ग्रस्त स्त्री छे तोज एना वन्समा आरितनु लक्सनों चोवा मड़ियू अहीं एक असर ग्रस्त छे अने एक सादो छे एथी एनी आपणे प्रभावी देहिक कही सूंग बराबर एटले असर ग्रस्त छे तेने पोताने पण चिनहा छे अने पेडी माँ पणु तारे छे बराबर तो एवी जे वनसावडी वालू लक्सन चेने डेहिक प्रभावी लक्सन कहिए छे बराबर चालो अवे विद्ध्यार्थी मित्र आपड़े बीजी एक वनसावडी नी अभ्यास करवानों छे करवाना छे ओके सादो पुरुस सादी स्त्री बन्ने वच्चे लगन थया संतान थया एक सादो पुरुस थयो एक रोगिस्ट पुरुस सादो पुरुस सादी स्त्री रोगिस्ट पुरुस अने सादो पुरुस अवे जो विद्ध्यार्थी मित्रो आ बन्ने सादा छे तेम छत इम्ना सन्तानों मा एक स्तरी असर ग्र्ष्त छे एक पुरुस पण असर ग्र्ष्त छे एनो मतलब के आ बन्य माथी कोई बी एक असर ग्रस्त नथी पण वाहक हसे इटले के एनी अंदर ए रोग ना चिन हो न थी, ए रोगीस्ट न थी, परंतु ए एनी आगणनी पेडी मा वहन करावे छे, तो एने आपने वाहक कैईसू, बराबर तो जे पोते लक्सनों धरावता न थी पण एनी पेडी मा जो ए लक्सनों नू उतारे छे, तो एने आपने देहिक प्रच्छन लक्सन कैसू। बराबर अवे विद्यार्थी मित्रो पेल्लू आपणे वन्साव्डी जो ये, तो आमाजे बैमाथी एक छे, ए असर ग्रस्त छे। एटले एना संतानो पण असर ग्रस्त छे। अखुद असरग्रस्त छे चेह, राबर एट ले ए निया आपणे देहिक प्रभावी कईसु, प्रभावी छे, करांकि ए जे सत्री छे, ए असरग्रस्त छे, बराबर ज्यरे बीजु जे वनसावडी चेह, एनी अंदर पुरुस अनेस्त्री बन्ने असरग्रस्त न थी बराबर एटले एपने देहिक प्रभावी चईए तेक्रके आपने देहिकिेज असर ग्रस्त गातhen Cand kiaikaika Когда Fead жеa 3 भण संतistem नीदी भण संतलेh तो एवी जे वनसावडी चे एने आपणे देहिक प्रच्छन लक्सन कही सु जारे उपपरमा स्त्री असर्ग्रस्त चनिन संतान पण असर्ग्रस्त थाई छे तो एने आपणे देहिक प्रभावी कही सु तो विध्यार्तिमित्रों देहिक प्रभावी औने देहिक प्रच्छन प्रच्छन offerings प्रच्छन अब करता है एतले के आवू लक्साणे वार्सामा उतारी सके तो एवी जे खामियों छे एन्या आपणे प्रच्छन लक्साण वाडी खामी कहिये छे डाखला तरीके सिकल सेल अनेमिया बराबन ओके आने प्रभावीमा मायोटोनिक डिच्ट्रोफी ए एना उदाहरनों छे चालो मेंडलेन जे विकारों छे एनी वाद करे तो एना सामान्य उदाहरनों मा हिमोफीलिया सिस्टिक फाइब्रोसीस सिकल सेल अनेमिया ब्लाइननेस कलर ब्लाइननेस एदलेके रंग अंधता फिनायल किटो नूरिया थैले सेमिया आ बदाजे छे ए जनीनिक अनियमित्ताना लक्स अने एन्यमित्ता प्रभावी अने प्रच्छन पन्हgrassभ्यापण होई गेंर लक्स अन्यमित्तoteण सिस्टिक अन्यमिया आ ब्लाइननेपना क hago માદા માથી માદા ને પણ મળે છે મરાબણ તો આ રીતની છે બંસાવડી છે એને આપણે મેંડેલેન અની મિતા કે ચે